नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Electronic Edu के चैनल में, ठीक है। तो दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि Current से झटका लगता है या Voltage से झटका लगता है। मैंने ये वीडियो इसलिए बनाना चाहा है क्योंकि आप यूट्यूब पे मैंने बहुत सारा सर्च किया, ठीक है, मैं देखता भी रहता था, ठीक है। तो कई जो यूट्यूबर्स हैं या कोई भी आप वेबसाइट पे जाके देखेंगे तो वहाँ पे क्लियरली लिखा है जी Current हमें झटका लगाता है या Voltage, ठीक है। और वहाँ पे मेंशन भी कर रखा है कि हमारा Current लगाता है, कहीं कहीं पे Voltage भी लगाता है, ठीक है। तो अपने हिसाब से उन्होंने डेफिनेशन दिया है और अपने हिसाब से बताया है, ठीक है, जो उनकी अंडरस्टैंडिंग है। मैं किसी को गलत या कुछ ऐसा नहीं बोलना चाहता हूँ। मेरी क्या थिंकिंग है या हमारे चैनल की क्या थिंकिंग है इसके ऊपर, वो आज मैं आपको बताऊँगा। तो फर्स्टली आपको अगर Current और Voltage के बारे में नहीं पता है, ठीक है, तो आप हमारी वीडियोस दे सकते हैं, ठीक है। उसमें हमने क्लियरली बताया है कि Voltage क्या होती है और Current क्या होता है। तो चलते हैं हम आज के टॉपिक पे कि टॉपिक क्या है, ठीक है, कि shock kasie lagta hai, ठीक है, ठीक है, shock हमें कैसे लगता है, ठीक है, या Current से या Voltage से। तो अब आपको पता है कि Current क्या होता है। Current होता है rate of flow of charges, ठीक है, और Voltage क्या होती है, ये एक प्रेशर है, ठीक है। तो इसके लिए मैं एक एनालॉजी यूज़ करने वाला हूँ। तो एनालॉजी के लिए मैं आपको यहाँ पे अभी समझा देता हूँ, ठीक है। मैं क्या कर रहा हूँ, एक पानी का टैंक ले रहा हूँ, ठीक है, ये, ठीक है, ठीक हो, ये पानी का टैंक है, ठीक है, एक पानी का टैंक है, ठीक है, और यहाँ से मैंने लगा दिया एक पाइप, ठीक है, पाइप लगा दिया, और अभी के लिए मतलब समझ लो कि ये बंद है, पाइप बंद है। अब Current कैसे लगेगा, ठीक है, अब इसको मान लो आप ये Voltage है, ठीक है, ये क्या है, Voltage, क्योंकि ये स्टोरेज है, ठीक है, और स्टोरेज है तो प्रेशर भी इधर से लगेगा। तो प्रेशर क्या है, क्योंकि यहाँ पे प्रेशर ज़्यादा होगा, जैसे ही यहाँ पे pressure high pressure to low pressure आपका, मतलब high concentration to low concentration आपका क्या है, आपके चार्जेस मूव करेंगे, ठीक है। तो आप एग्जांपल लो कि ये Voltage है, ठीक है, और अब जैसे ही मैं इसको खोल दूंगा, ठीक है, इस वाले मतलब यहाँ के पाथ को खोल रहा हूँ, तो यहाँ से क्या पानी फ्लो करना स्टार्ट कर जाएगा। यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको। ये इसको मैंने Voltage मान लिया, ठीक है, जो पानी है, ठीक है, और ये जो फ्लो कर रहा है, ठीक है, इसको मैं Current मान ले रहा हूँ। बहुत अच्छे, ठीक है। तो यहाँ तक आपको क्लियरली समझ आया होगा, ठीक है। अब Current कैसे लगेगा, लगता झटका हमें कैसे लगेगा? बॉडी हमारी, उसमें क्या है, ये पानी मतलब इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। अब मान लो कि मैं एक बंदा यहाँ पे खड़ा है, ठीक है, और उसका हाथ यहाँ पे लग गया, इसको मिटा देता हूँ, उसका हाथ यहाँ पे लग गया तो क्या होगा, उसकी बॉडी में से क्या है, इलेक्ट्रॉन पास हो जाएंगे, ठीक है। इलेक्ट्रॉन मतलब कि यहाँ से जो फ-, हाँ, इसको क्या पोटेंशियल मिल जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से लोअर पोटेंशियल मिल जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से इसकी बॉडी में पास होना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो झटका किसकी वजह से लग रहा है, ठीक है, लग फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन की वजह से लग रहा है, क्योंकि जब बॉडी से कोई चीज़ हमारे गुजरेगी तो हमें क्या लगेगा, झटका लगेगा एकदम से कि क्या गुजर गया बॉडी से। तो लग तो करंट की वजह से रहा है, ठीक है, बट ठीक है, मेन पॉइंट अब आता है, ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आ गया, ठीक है। ये मैंने Voltage मान ली, ठीक है, ये पानी का टैंक है, ठीक है, ये पाइप में से जा रहा है तो ये करंट है, ठीक है। जैसे ही मैं इसको खोलूँगा, ठीक है, तो पोटेंशियल मतलब यहाँ पे प्रेशर लो मिलेगा दूसरे टैंक में, तो यहाँ से करंट करना फ्लो स्टार्ट कर जाएगा। और यहाँ से मैं मान लूँ कि आप एग्जांपल ले लो, यहाँ पे मैंने एक पाइप लगा दिया, ठीक है, मतलब आपकी एनालॉजी समझने के लिए, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे एक पाइप लगा दूंगा तो वाटर का फ्लो यहाँ से भी होगा, ठीक है। तो यहाँ पे कोई मतलब रखा होगा मैंने बर्तन वगैरह, तो वो भी भरना स्टार्ट हो जाएगा। तो सेम केस हमारा, ये मान लो ये Voltage है, ठीक है, और ये फ्लो हो रहा है वो करंट है, ठीक है। इसकी एनालॉजी मैंने ये ड्रॉ कर दी, ठीक है, पर्सन है, उसमें से जैसे करंट फ्लो करेगा तो उसको क्या लगेगा, इलेक्ट्रॉन पास होंगे, ठीक है। तो कोई भी चीज़ हमारी बॉडी में से पास होगी तो हमें क्या हो, उसकी sensation होगी, हमें पता लगेगा, ठीक है, ब्रेन सिग्नल भेजेगा कि कुछ अंदर आया है, ठीक है। तो झटका हमारा करंट की वजह से लग रहा है, बट जो मेन फंडा है, ठीक है, हमें ऐसा नहीं बोलना चाहिए कि हमें जो करंट है वो, जो झटका है, शॉक है, वो करंट की वजह से लग रहा है, ठीक है। हमें क्या, एक एग्जांपल बताता हूँ मैं आपको, आप इसको भूल जाओ, ठीक है। अगर मेरा यहाँ पे पानी नहीं होता, ठीक है, यहाँ पे मेरा पानी नहीं होता तो ये वाला बर्तन भरता नहीं भरता ना, ठीक है। और यहाँ पे अगर Voltage सोर्स ही नहीं होता, Voltage मतलब होती ही नहीं कुछ भी, ठीक है, यहाँ पे Voltage सोर्स ही नहीं होता तो करंट फ्लो नहीं करता, सिंपल सी बात है ना, करंट फ्लो नहीं करता और इस बंदे को झटका लगता ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ मैं, यहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा, अगर पानी का टैंकी ही खाली है तो ये बर्तन भरेगा नहीं, मतलब करंट लगेगा ही नहीं, ठीक है, शॉक लगेगा ही नहीं, ठीक है। तो जो हमें शॉक लगता है, ठीक है, वो लगता है ड्यू टू दोनों की वजह से, ठीक है, Voltage भी होता है और करंट, दोनों का रोल रहता है इसमें, ठीक है। हम ये नहीं बोल सकते कि हमें करंट से ही झटका लग रहा है, ठीक है, both are playing same role, ठीक है, दोनों मतलब एक ही रोल प्ले कर रहे हैं इसमें, ठीक है। अगर Voltage, क्योंकि Current हमेशा वहीं पे होगा जहाँ की Voltage प्रेजेंट है, ठीक है। विदाउट Voltage current कभी नहीं होगा, ठीक है। ये मेरी अंडरस्टैंडिंग है, ठीक है, कि विदाउट Voltage आपका ये कभी प्रोड्यूस नहीं हो सकता, ठीक है, क्योंकि प्रेशर ही नहीं होगा तो Current कहाँ से होगा, और प्रेशर ही नहीं होगा तो पानी आगे कैसे जाएगा किसी भी पाइप में। तो आप सिंपली ये समझिए, ठीक है, कभी भी आपको कोई पूछता है, ठीक है, इंटरव्यू में पूछता है, तो आप सिंपली बोलिए कि the flow of electron जो हमारी बॉडी में आ रहे हैं, ठीक है, हमें झटका उसी की वजह से लग रहा है, Current की वजह से आ रहा है, बट उसमें मेन रोल दोनों का रहता है, Voltage एंड Current, ठीक है, क्योंकि Voltage नहीं होगी तो Current तो आएगा नहीं, ठीक है। तो इसीलिए मैं ये वीडियो बनाने का सोचा था। I think आपको क्लियर हुआ होगा। मैं एंड में अभी आपको एक ब्रीफ दोबारा से बता देता हूँ, आपको समझाने के लिए आज का टॉपिक था कि shock kasie lagta hai हमें, ठीक है। अंडरस्टैंडिंग था कि Current की वजह से लगता है क्योंकि फ्लो ऑफ electron जाते हैं बॉडी में, ठीक है, बट सिंपली dekha jaye तो Voltage उसमें मेन रोल प्ले कर रही है, ठीक है। अगर पीछे यही चीज़ नहीं होगी, ठीक है, Voltage ही नहीं होगी, ठीक है। आप एग्जाम्पल लो कि एक Voltage सोर्स रखा हुआ है, ठीक है, Voltage सोर्स रखा हुआ और आप जाके वहाँ पे खड़े हो जाओ और उसको हाथ लगा दो, तो क्या है, लोअर रजिस्टेंस मतलब higher potential to lower potential क्या है, Current फ्लो करना स्टार्ट कर जाएगा, ठीक है। अगर वहाँ पे Voltage ही नहीं होती पॉइंट्स पे, ठीक है, तो आपकी बॉडी को कुछ नहीं होता, या फिर इतनी Voltage होती कि वो बिल्कुल लो है, ठीक है, तो क्या है, Current पास ही नहीं होता, ठीक है। तो एंड में मैं यही बोलना चाहूँगा कि both play a same role in the shock, ठीक है। तो यहाँ तक आपको समझ आया होगा। अगर किसी का कोई और एनालॉजी है, ठीक है, अगर आपको हम मतलब लगता है कि नहीं सर आपने गलत बताया है, ठीक है, या आपको लगता है कि ये एनालॉजी इसमें हम और भी यूज़ कर सकते हैं, या आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा, ठीक है। हम बैठे ही इधर आपकी मतलब जो भी आपकी क्वेरीज होंगी उनको सॉल्व करने के लिए हैं, ठीक है। वीडियो को देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.